आज फिर में हाजर हूँ बेसिक डाठोरी सीरीज का नेक्स्ट वीडियो लेके और अभी तक हमने सीख चुके हैं टॉन सेमी टॉन के थुरू फॉर्मॉला क्या था हम फॉर्मॉला हम जान चुके मेजर स्केल को क्रेट कर देगा और मेजर स्केल हम क्यों सीख रहे हैं क्योंकि मेजर स्केल ही मदर है सारे स्केल्स की तो एक बात पर मास्ट्री हो गई तो बड़ा मजा आने वाला है तो आज हम सीखेंगे ये टॉन टॉन सेमी टॉन के फॉर्मॉले को प्रैक्टिकली कैसे गिटार में हम उतारते हैं ये आज हम सीखेंगे इस वीडियो में तो बहुत useful होने वाला है, अपना गडार लेकर बैठ जाएए, और मेरे साथ साथ बजाएए, हम कुछ skills को practice करेंगे, और उसके बाद फिर आप उसको उसी मेरवड़ पे बाकी skills भी कीजेगा, और मुझे उमीद है कि आपने पिछले lesson को देखके, अपने copy pen लेकर बैठे होंग और वो बहुत जरूरी है, क्योंकि जब तक आप करेंगे नहीं, आपको दिक्कत नहीं आएगी, और जब तक दिक्कत नहीं आएगी, इसका मतलब आप seriously practice नहीं कर रहे हैं, तो मेरी request है आपसे, अगर अभी भी आपने scale नहीं बनाया है, किसी भी reason से, तो आज पहले scale बनाए टॉन सेमिटॉन के formula से, राइट, अब टॉन टॉन मतलब रहे हैं, root क्या था हमारा C, आपको पता ही है, fifth first position से बजा रहा हूं है C को, तो fifth string के third fret पर C, downstroke, राइट, इसके बाद हमारा है, ton D, C का ton क्या है D, तो D आपको मालूम है, four string ओपन रोटा है, राइट, अब D का ton क्य है E, तो four string का second fret E, ठीक है, अब E का semitone F, तो formula के साब से, tone tone, semitone, हमारा एक cycle पूरा हो गया, अब इसके बाद बापेस से tone, यानि कि F का tone क्या है G, third string open G, G का tone A, और A का tone B, और B का semitone C, राइट, तो ये बना हमारा C, D, E, F, G, A, B, C, तो ये हमारा बन गया, tone tone, semitone, se, C major scale, राइट, चले, एक scale और करते हैं, जिससे आपको और confidence आ जाए, तो आप हम सीखते हैं D major scale, राइट, तो D आपने देखा है होगा, four string open होता, आपको पता ही है, down strong open four string D, ये हमारा root हो गय अब D का tone क्या है, E, तो यानिकि, ये हमारा E, second fret, राइट, अब उसके बाद E का semitone क्या है, E का tone है, F sharp, तो fourth fret, same string पे, F sharp, राइट, उसके बाद F sharp का semitone है, वो G, यानिकि third string, G हो गया हमारा semitone, राइट, आपको आते हैं, next tone क्यों हो, तो G का tone है, A, A का tone है, B, और B का tone है, C sharp, और C sharp का semitone है, D, तो note क्या निकल क्या है, हमारे, D, E, F sharp, G, A, B, C sharp, D, राइट, तो इस method के तुरू आपने देखा, हमने किस तरह से scale को बजाया, हमने गिटार पे, अगर आप बिगदर हैं, तो आप अभी first position पे try कीजिए, फिर आपको जब लगे, कि आप confident हो चुके है, पोजिशन पे, तो अगले box के बढ़ेगा, आने की दूसी पोजिशन पे, आप से scale को बजाएगा, तो hopefully आपको यह समझ में आगया होगा, कि हम tone tone, semi tone की मदद से, किस तरह से practically guitar में scale को बजाएगा है, अभी हमने आज वीडियो में सिफ C और D को सीखा है, लेकिन आपको सारे scale बजाने हैं, और आपको नोट position को भी आप देखना है, अगर आपको वीडियो useful लगा हो, तो please like जरू कीजेगा, और अगर आप नए हैं, तो इस चैनल सब्सक्राइब कीजेगा, हिट करने आप बाइल आइकन को, और अपने दोस्तों में से share भी कीजे, आप comment करके मुझे बताइए, आपको ये series कैसी लग रही है, इसमें हम और क्या टॉपिक और add करते हैं, अगर आपको specific topic चाहते हैं, तो मैं कुश्य करूँगा फे अगले बाद, thank you so much